नमस्कार दोस्तों, रोहिणी दिल्ली से अधिवक्ता Mohini Mona का आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। जैसे मैंने अपने पिछले वीडियो में आप सभी से ये प्रॉमिस किया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को bedakhali कानून के विषय में जानकारी दूंगी। bedakhali क्या है, bedakhali कैसे की जाती है, bedakhali kaun kar sakta hsi, इसकी सही प्रक्रिया क्या है, bedakhali करने के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं, इत्यादि इत्यादि। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको like व शेयर करना न भूलिएगा और अगर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको subscribe करना न भूलिएगा। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि bedakhali शब्द का सही मायना क्या है। bedakhali को अगर सरल शब्दों में समझना चाहें तो इसका अर्थ है किसी एक व्यक्ति के द्वारा अपनी चल व अचल संपत्ति से किसी दूसरे व्यक्ति के कब्जे या उसके दखल को समाप्त करना। अगर किसी भी माता-पिता को यह लगने लगे कि उनकी पुत्रवधू जो उनके साथ काफ़ी लंबे अरसे से अभद्र व्यवहार कर रही थी, वो अचानक उनको झूठे केसों में फंसाने की धमकी दे रही है या उनको झूठे केसों में फंसा सकती है, तो वो माता-पिता अपनी उक्त पुत्रवधू को अपनी चल या अचल या दोनों संपत्तियों से bedakhal कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर किसी व्यक्ति को ये महसूस हो कि उनकी पुत्री, पुत्र, पुत्रवधू या अन्य कोई रिश्तेदार उनके साथ अभद्र व्यवहार करते हैं, गाली गलौज करते हैं, मारपीट करते हैं या अन्य प्रकार से प्रताड़ना करते हैं, या वो उनके किसी भी गतिविधियों से ये सामने आए कि वो किसी भी आपराधिक गतिविधि में शामिल हो सकते हैं, लिप्त हो सकते हैं या गलत लेन देन करते हैं, तो उक्त व्यक्ति अपने उस रिश्तेदार को, बेटे, बेटी या पुत्रवधू को अपनी चल या अचल या दोनों संपत्तियों से bedakhal कर सकते हैं। यहाँ पर एक बहुत ज़रूरी सवाल ये उठ खड़ा होता है कि क्या किसी एक व्यक्ति के द्वारा चल या अचल या दोनों संपत्तियों से bedakhal करने से बात समाप्त हो जाती है या अन्य कुछ और भी करना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक बात बताना चाहूँगी कि जब आप bedakhali का नोटिस इशू करते हैं तो उस समय आपको सिर्फ चल या अचल या दोनों संपत्तियों से ही bedakhali से काम नहीं चलेगा, बल्कि आपको उसके साथ हर प्रकार के संबंध विच्छेद भी करने होंगे उनके गलत व्यवहार के चलते। और साथ ही साथ ये बताना भी बहुत ज़रूरी होगा कि आज के बाद भविष्य में उनके द्वारा किए गए किसी भी कृत्य की जिम्मेवारी मुझ पर नहीं होगी। तो दोस्तों, यहाँ पर एक सवाल और खड़ा हो जाता है कि क्या माता-पिता अपने नाबालिग बच्चे को भी bedakhal कर सकते हैं? तो इसका सीधा सा जवाब होगा ना। कोई भी माता-पिता अपने नाबालिग बच्चे को bedakhal करके अपने कर्तव्य से मुंह नहीं मोड़ सकते। कोई भी नाबालिग बच्चे का भरण पोषण, खाने पीने का, शिक्षा का खर्चा माता-पिता को भरना होगा, माता-पिता को उठाना होगा। और कोई भी माता-पिता अगर इस कर्तव्य से मुंह मोड़ते हैं तो उक्त नाबालिग बच्चे के पास कानूनी अधिकार हैं अपने इन अधिकारों को पुनः प्राप्त करने के। यानी कि दोस्तों, इसका सीधा सा अर्थ ये हुआ, where there is a right there is a remedy. अब सवाल ये उठता है कि bedakhali करने का सही तरीका क्या है, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि लोग bedakhali गलत तरीके से करते हैं और उसके बाद ये कहते हुए पाए जाते हैं, वकीलों के पास चक्कर लगाते हैं कि जी मैंने अपने उक्त बेटा, बेटी या पुत्रवधू को उनके गलत व्यवहार के चलते उनसे संबंध विच्छेद कर लिए थे, उनको bedakhal कर दिया था, लेकिन फिर भी मेरे ऊपर ये केस चल रहा है। दोस्तों, कोर्ट के गलियारों में अक्सर ऐसे व्यक्तियों से हमें हमेशा दो चार होना पड़ता है जब व्यक्ति हैरान परेशान होकर ये कहता हुआ पाया जाता है कि सर, मैडम, मैंने तो बहुत सारे गणमान्य व्यक्तियों के बीच में समझौता किया था, पंचायती फैसला किया था और मैंने अपने इस बेटे या बेटी या पुत्रवधू को संबंध विच्छेद करके इसको bedakhal कर दिया था, लेकिन फिर भी इसकी वजह से हमें कोर्ट में चक्कर काटने पड़ रहे हैं, धक्के खाने पड़ रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि bedakhali करने का सही तरीका क्या है। अगर हमने सही तरीके से bedakhali नहीं की तो हमें बाद में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, bedakhali करने के लिए सबसे पहले आप अपने वकील के पास जाकर एक स्टैम्प पेपर पर एफिडेविट निकलवाएं कि आपने उक्त व्यक्ति के गलत व्यवहार के चलते उनसे संबंध विच्छेद कर लिया है, अपनी चल व अचल या दोनों संपत्तियों से उनको bedakhal कर दिया है और भविष्य में इनके किसी भी कार्य के प्रति मेरी किसी भी प्रकार की जिम्मेदारी नहीं होगी। ये स्टैम्प पेपर पर एफिडेविट निकलवाने के बाद आपको अखबार में एक इश्तिहार देना होगा और उस इश्तिहार के द्वारा आपको फिर से पुनः ये दोहराना होगा कि मैंने उक्त व्यक्ति को उसके गलत व्यवहार के चलते अपनी संपत्ति से bedakhal कर दिया है, उससे सभी प्रकार के संबंध विच्छेद कर लिए हैं और उनके किसी भी भविष्य में किए गए कृत्य के लिए मेरी कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी। और उसके बाद भी बाकायदा आपको कंसर्न्ड पुलिस स्टेशन में इसकी दरखास्त या इंटीमेशन देनी होगी ताकि आपको बाद में किसी भी परेशानी का सामना न करना पड़े। तो दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल ये उठ खड़ा होता है कि हम bedakhal अपने रिश्तेदार को कर तो रहे हैं, लेकिन क्या उसको इस वक्त bedakhal करने का फ़ायदा होगा या मुझे पहले करना चाहिए था या मुझे थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर ये बताना बहुत ज़रूरी है कि जिस भी क्षण आपको ये महसूस हो कि आपकी पुत्रवधू आपको झूठे केसों में फंसाने की धमकी दे रही है या आपका कोई रिश्तेदार जिस पर आपको शक है कि वो आपराधिक गतिविधियों में लिप्त है या आपको ये शक है कि वो बाहर उल्टे सीधे लेन देन में व्यस्त है, उसी समय अगर आप उसको bedakhal करते हैं तो हाँ, उसका फ़ायदा आपको मिल सकता है। लेकिन अगर आपकी पुत्रवधू ने आपके विरुद्ध FIR lodge करवा दी है या आपका जो संबंधी जिसके ऊपर आपको शक था वो FIR में ऑलरेडी लॉज हो चुका है, तो उस bedakhali का फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि पुलिस इंक्वायरी जब होगी तो नेचुरली वो आपके आस पड़ोस में भी पूछेगी कि ये व्यक्ति इनके साथ कब से रह रहा है। तो यहाँ ये बताना भी बहुत ज़रूरी है कि जब आप अपने बेटे को या पुत्रवधू को bedakhal करते हैं तो आपको उसके साथ नहीं रहना होता। अक्सर आप ये गलती कर जाते हैं, आप ये सोचते हैं कि मैंने bedakhal कर दिया, अब अगर पुलिस आएगी तो पुलिस को मैं अखबार दिखा दूंगा या स्टैम्प पेपर दिखा दूंगा और ये कह दूंगा कि ये bedakhal मैंने कर दिया। तो दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत बड़ी गड़बड़ हो सकती है। आपके जब आस पड़ोस में इंक्वायरी की जाएगी पुलिस के द्वारा और ये बात निकल करके आएगी कि वो बेटा आज भी आपके साथ रह रहा है, तो आपको उस bedakhali का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा।
तो दोस्तों, ये तो हुई आपकी उस समय की बात जब आपने उक्त व्यक्ति को तब bedakhal किया जबकि वो किसी भी FIR में शामिल नहीं था। अब एक उदाहरण के साथ देखते हैं कि अगर एक व्यक्ति जिसने अपने पुत्र और पुत्रवधू के मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट के चलते एक FIR में वो शामिल हुआ और उसके बाद उनका बेटे और बहू का आपस में समझौता हो गया, तब क्या किया जाए? अगर इस स्थिति में कोई भी व्यक्ति जिसके बेटे और बहू के बीच में मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहा था और उस डिस्प्यूट के बाद उनका आपस में समझौता हुआ, उस समझौते के बाद ध्यान रहे कि वो व्यक्ति अपने उक्त पुत्र और पुत्रवधू को अपने घर में ना रखे ताकि भविष्य में आने वाली परेशानियों से उसका बचाव हो सके। अगर दोस्तों ये छोटी-छोटी बातें आपने ध्यान रखी, ये गलतियां आपने की, तो आपको bedakhali का कोई भी फायदा नहीं होगा। bedakhali करने की सही प्रक्रिया जानना बहुत ज़रूरी है और उसके फ़ायदे और नुकसान के विषय में भी सोचना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने bedakhali सही तरीके से की, सही समय से की, तो इसका आपको फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन यही bedakhali आपने गलत तरीके से की, कुछ स्टेप्स आपने बीच में छोड़ दिए या आपने गलत समय पर bedakhali का नोटिस निकाला, तो उससे आपको फ़ायदे की बजाय नुकसान ही होगा। इसके अतिरिक्त दोस्तों, एक प्रैक्टिकल नुकसान जो कि होता है bedakhali का, वो ये है कि अगर एक व्यक्ति ने अपने बेटे को अपने जिंदा रहते bedakhal कर दिया और खुदा न खास्ता उसके साथ कुछ अनहोनी घट गई, तो उसकी मृत्यु के पश्चात उसके बेटे को उसकी प्रॉपर्टी में हक दिखाना, जताना या लेना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इससे भी बचाव के तरीके हैं जिनको आगे आने वाले वीडियोस में मैं आपको समझाऊंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा ताकि आपको समय-समय पर उचित जानकारी मिलती रहे। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।